हेलो एवरीवन, मैं हूं Kirron Shahpuri और ये आपके सबके सन साइंस के लिए, सबके ज़ोडिएक साइंस के लिए दो हज़ार बीस की जनरल टारो रीडिंग है। इसमें हम देखेंगे कि दो हज़ार उन्नीस आप लोगों के लिए कैसा रहा, करंट अभी आपकी क्या एनर्जीज़ हैं और दो हज़ार बीस आप लोगों के लिए कैसा रहेगा, क्या लेकर आ रहा है दो हज़ार बीस। तो इससे पहले कि हम शुरू करें, wish you all a very very happy new year. भगवान करे आपकी सारी ख्वाहिशें, सारी इच्छाएं, सारी डिज़ायर्स दो हज़ार बीस में पूरी हों और दो हज़ार बीस आप लोगों की अब तक की ज़िंदगी का सबसे बेहतरीन, सबसे खूबसूरत साल हो। तो चलिए दो हज़ार बीस को देखते हैं। तो कैप्रिकॉन्स, अगर मैं आप लोगों के लिए दो हज़ार उन्नीस देखूं तो सबसे पहली चीज़ मुझे दिखती है कि दो हज़ार उन्नीस बहुत सारे कैप्रिकॉन्स के लिए फाइनेंशियली बहुत अच्छा नहीं रहा। या अगर आप रिलेशनशिप या लव लाइफ से रिलेटेड देख रहे हैं तो आप जो स्टेबिलिटी, आप जो सिक्योरिटी चाह रहे थे अपनी लव लाइफ में या अपने रिलेशनशिप्स में, आपको वो दो हज़ार उन्नीस में नहीं मिले। और हो सकता है कि आप लोगों ने उस डायरेक्शन में बहुत एफर्ट किया है, बहुत मेहनत करी है। यहाँ पे मुझे एट ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड यही बता रहा है। तो एक तो ये हो सकता है कि आपने अपनी प्रोफेशनल लाइफ में बहुत ज़्यादा एफर्ट्स करे हैं या फिर किसी भी और एरिया में आपने बहुत एफर्ट्स करे हैं, आपको वो रिजल्ट्स नहीं मिले, या फिर हो सकता है कि जितनी मेहनत या जितने एफर्ट्स की ज़रूरत थी आप उतना नहीं कर पाए और उसका कोई भी रीज़न हो सकता है। यहाँ पे एट ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स है तो ये कुछ भी कह सकता है, या तो आपने बहुत ज़्यादा किया है या आप करना चाहते थे और आप नहीं कर पाए। कहीं मुझे दिख रहा है कि आप बहुत ज़्यादा सेफ, सिक्योर और जिसे बोलते हैं ना कि एक स्टेबिलिटी चाहते रहे और उसकी वजह से हो सकता है कि कुछ जगहों पे कुछ एक्शन लेने की ज़रूरत थी, कुछ जगहों पे कुछ इनिशिएटिव्स लेने की ज़रूरत थी जो कि आपने नहीं लिए, या आपको ऐसा लग सकता है अभी कि कुछ अपॉर्चुनिटीज़ आपने मिस कर दी क्योंकि आप बहुत ज़्यादा सेफ और बहुत ज़्यादा सिक्योर होके आगे चलना चाहते थे, आप रिस्क किसी भी हिसाब से नहीं लेना चाहते थे। इस वजह से कुछ काम आपके नहीं बने या कुछ चीज़ें जैसे होनी चाहिए थी वैसे नहीं हुई। और हो सकता है कि अभी कहीं आप एक विज़न बना रहे हो कि आपको क्या चाहिए है और आप इस डायरेक्शन में कहीं मैं बोलूँगी कि एक इमोशनली जा रहे हैं, क्योंकि मुझे दिख रहा है कि विज़न तो अभी बन रहा है, अभी प्रैक्टिकल कुछ आपने मेजर्स उस डायरेक्शन में नहीं लिए हैं, बट एक पैशन हो सकता है किसी चीज़ के लिए क्रिएट हो रहा हो, कुछ एक फीलिंग्स, कुछ इमोशंस किसी चीज़ के लिए डेवलप हो रही हो, वो कुछ भी हो सकता है। वो आपका वर्क हो सकता है, लव लाइफ हो सकती है, आपकी प्रोफेशनल लाइफ हो सकती है, या हो सकता है कि कुछ कैप्रिकॉन्स की लाइफ में कुछ नया लव आ रहा हो, कोई इंसान आ रहा हो लव फीलिंग्स और इमोशंस लेके, या वो खुद ही ऐसा फील करें।
कर रहे हों। और डीपर लेवल पे मुझे दिख रहा है कैप्रिकॉन्स की कुछ एक इनसिक्योरिटीज़, कुछ एक फियर्स रहे थे। दो मुझे दिख रहा है किसी लेवल पे एंथुजियाज्म भी था, एक्साइटमेंट भी था, और आप लोगों की एक बहुत ज़्यादा इच्छा रही होगी कुछ क्रिएट करने की, कुछ बनाने की, और उसके लिए एक एंथुजियाज्म और एक एक्साइटमेंट मुझे दिख रहा है डीपर लेवल पे। बट मुझे नहीं दिख रहा सरफेस लेवल पे कि आप उतना कर पाए जितना आप चाहते थे, या जितना यहाँ पे एक एंथुजियाज्म था, एक एक्साइटमेंट था अंदर, मुझे नहीं दिख रहा कि वो सरफेस लेवल पे कहीं मैनिफेस्ट हो पाया या वैसी चीज़ें गई जैसा आप चाहते थे। हो सकता है फियर्स थे, इनसिक्योरिटीज़ थी, उसकी वजह से नहीं हुआ, या फिर आपने एक्शन नहीं लिया, आपने इनिशिएटिव नहीं लिया, आप बहुत ज़्यादा सेफ और सिक्योर रहना चाहते थे, इसलिए आप वो चीज़ें नहीं अचीव कर पाए। और फाइनेंशियली तो मुझे दिख ही रहा है कि बहुत ग्रेट नहीं रहा आप लोगों के लिए टू थाउजेंड नाइनटीन, या जैसे आप चाहते थे वैसे नहीं रहा। और अगर मैं आपकी करंट एनर्जीज चेक करूं तो मुझे दिख रहा है कि हो सकता है कि आप किसी चीज़ के लिए अभी अगेन वही पैशन, वही इमोशंस, वही फीलिंग्स महसूस कर रहे हैं। यहाँ पे नाइन ऑफ कप्स का कार्ड रिवर्स है तो लव है, इमोशंस हैं, फीलिंग्स हैं, बट कहीं एक मिसिंग फीलिंग मुझे दिख रही है। और दूसरी चीज़ मुझे कार्ड्स कह रहे हैं कि अभी अगर आप टू थाउजेंड नाइनटीन को पीछे मुड़ के देखते हैं या आप करंट अगर सोचते हैं या आपकी जो भी करंट सिचुएशन है, आपको ऐसे लगता है कि जैसे चीज़ें फेयर नहीं हुई। यहाँ पे जस्टिस का कार्ड रिवर्स है जो कि मुझे कहता है आपको ऐसा लग रहा है अभी कि जो आप डिज़र्व करते थे वो आपको नहीं मिला, जो आपको मिलना चाहिए था वो नहीं मिला। और कहीं हो सकता है कि आप अभी कुछ प्रैक्टिकल मेजर्स लेने की सोच रहे हों, कुछ चीज़ों को कंट्रोल करने की सोच रहे हों, कुछ चीज़ों को अपने हाथ में लेकर चलने की सोच रहे हों, बहुत ही ऑर्गेनाइज्ड तरीके से एक प्लान बना रहे हों, एक स्ट्रेटेजी बना रहे हों उन चीज़ों को अचीव करने के लिए। क्योंकि मुझे दिख रहा है कहीं पीछे एक विजन आपने क्रिएट किया है, एक आपने you know mentally चीज़ें डिसाइड करी हैं कि हाँ हम ऐसे कर सकते हैं, हम ये भी कर सकते हैं, जो भी आप पाना चाहते हैं वो लव लाइफ भी हो सकती है, वो आपकी प्रोफेशनल लाइफ भी हो सकती है। और डीपर लेवल पे अगेन मैं देखूं तो किसी किस्म की उदासी है, किसी किस्म का एक सौरो मुझे दिख रहा है। अगेन उसके बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं। हो सकता है आपको लगता हो कि जितना आपको मिलना चाहिए था आपको नहीं मिला, या हो सकता है आपको लगता हो टू थाउजेंड नाइनटीन में आपने कुछ अपॉर्चुनिटीज़ मिस करी हैं क्योंकि आप बहुत ज़्यादा सेफ चले हैं, बहुत ज़्यादा सिक्योर होके चले हैं। और अभी भी मुझे दिख रहा है कहीं आप आगे बढ़ तो रहे हैं बट बहुत संभल संभल के चल रहे हैं। यहाँ पे मोमेंट टू मोमेंट का कार्ड है और अगर आप देखें तो यहाँ पे पथरीले रास्ते हैं। तो ऐसा ही कुछ मुझे दिख रहा है आप लोगों के लिए अभी। अगेन वो कोई भी आपकी लाइफ का एरिया हो सकता है, वो लव लाइफ हो सकती है, पर्सनल हो सकती है, प्रोफेशनल हो सकती है, जहाँ पे आप आपको ऐसा लग रहा है। बहुत संभल संभल के चल रहे हैं, बहुत कॉन्शियस होके चल रहे हैं। लव है लेकिन कहीं आप अपने आप को होल्ड बैक कर रहे हैं, कहीं पूरी तरीके से आप उसमें नहीं जा रहे हैं। और अगर अब हम देखें कि टू थाउजेंड ट्वेंटी आप लोगों के लिए क्या लेकर आ रहा है या कैसा रहेगा टू थाउजेंड ट्वेंटी, तो सबसे पहली चीज़ मुझे कैप्रिकॉर्न्स दिखती है कि टू थाउजेंड ट्वेंटी आप लोगों के लिए फाइनेंशियल सिक्योरिटी, फाइनेंशियल स्टेबिलिटी लेकर आ रहा है। या फिर you know जो सिक्योरिटी, जो स्टेबिलिटी आप टू थाउजेंड नाइनटीन में चाह रहे थे वो मुझे बिल्कुल सही you know यहाँ पर दिख रही है। क्योंकि अगर आप टू थाउजेंड नाइनटीन में देखें दोनों ही पेंटिकल्स के कार्ड्स रिवर्स हैं और यहाँ पे दोनों ही पेंटिकल्स के कार्ड अपराइट हैं। तो हो सकता है टू थाउजेंड नाइनटीन में जो आप एक फाइनेंशियल सिक्योरिटी चाह रहे थे या अपने रिलेशनशिप्स में एक सिक्योरिटी चाह रहे थे, एक स्टेबिलिटी चाह रहे थे, टू थाउजेंड ट्वेंटी में मुझे दिख रहा है वो आपको मिलेगी। बट कहीं मुझे दिख रहा है कि आप जो भी चाह रहे हैं उस पर बहुत ज़्यादा फोकस नहीं कर पा रहे हैं। आपके माइंड में बहुत सारी चीज़ें चल रही हैं, आप बहुत ज़्यादा सारे प्लान्स बना रहे हैं बट एक प्रैक्टिकल मेजर उनको अचीव करने के लिए नहीं ले रहे हैं। या हो सकता है थोड़ी सी डिस्ट्रैक्शंस टू थाउजेंड ट्वेंटी में आपकी लाइफ में रहें। तो अगेन कैप्रिकॉर्न्स मैं यही कहूँगी ये आपके हाथ में है, इसको आप ओवरकम कर सकते हैं। और डीपर लेवल पे देखें तो कुछ हीलिंग हो रही है आपकी, जो भी टू थाउजेंड नाइनटीन में चीज़ें आपको हर्ट करी हैं या जो भी इश्यूज़ आपने फेस करे हैं, two thousand twenty will be a year जहाँ पे आप लोगों की हीलिंग होगी। आप इस पे फोकस कर रहे हैं अपनी हीलिंग पे या नेचुरली हो रही है और आप लोगों की लाइफ में लव, इमोशंस और फीलिंग्स आएंगी। यहाँ पे नीचे हार्मनी का कार्ड है तो बहुत ही एक हार्मनी आप महसूस कर सकते हैं। यहाँ पे गॉडेस गाइडेंस कार्ड से भी पीस का कार्ड है, तो ये दोनों चीज़ें मुझे बताते हैं कि एक हार्मनी, एक पीस टू थाउजेंड ट्वेंटी में आपकी लाइफ में रहेगा, जो कि हो सकता है टू थाउजेंड नाइनटीन में ना रहा हो। और कुछ चीज़ें आपने टू थाउजेंड नाइनटीन में एक्सपीरियंस करी हैं, हो सकता है आप उनको बहुत ही एक पॉजिटिव लाइट में देख पाएँ और उनसे आप थोड़ा सा डिटैच हो पाएँ। और हम ओरेकल कार्ड से देखें कि टू थाउजेंड ट्वेंटी आप लोगों के लिए क्या लेकर आ रहा है, तो यहाँ पर मेरे पास कार्ड्स हैं बिल्डर एंड क्रिएटिव एक्सप्रेशन। तो सबसे पहली चीज़ जो लोग अपने वर्क और करियर से रिलेटेड देख रहे हैं, तो मुझे दिख रहा है कि जो भी काम वो करते हैं उसमें उनको एक क्रिएटिव एक्सप्रेशन मिलेगा, या अगर वो क्रिएटिविटी के साथ करते हैं तो बहुत अच्छा रहेगा। या फिर you know cards कह रहे हैं कि टू थाउजेंड ट्वेंटी में आपको विजिबिलिटी मिलेगी, लोग आपके काम को देखेंगे, लोग आपके काम को जानेंगे। और दूसरा कार्ड है बिल्डर। तो जो लोग आ, कोई भी प्रोफेशन चूज़ करना की सोच रहे हैं या कुछ भी चाह रहे हैं कि वो आगे क्या करें या क्या अपने काम में और ऐड ऑन करें, तो यहाँ पे क्रिएटिव एक्सप्रेशन और बिल्डर का कार्ड है। तो बिल्डिंग मटेरियल या प्रॉपर्टी या इस चीज़ में और बहुत सारी चीज़ें होती होंगी, इससे रिलेटेड आप कर सकते हैं। या फिर इन जनरल ये कार्ड बोल रहा है कि कुछ आप बिल्ड करेंगे, कुछ आप क्रिएट करेंगे। और अगर मैं टू थाउजेंड नाइनटीन में भी देखूं कैप्रिकॉन्स, तो यहाँ पे क्रिएटर का कार्ड है जो कि कहता है कि कुछ एक बहुत ज़बरदस्त आपकी इच्छा थी क्रिएट करने की, कुछ नया करने की, कुछ बहुत ही एक you know नए तरीके से चीज़ों को करने की। और मुझे दिख रहा है ये जो आपकी टू थाउजेंड नाइनटीन में इच्छा थी, कहीं आप उसको टू थाउजेंड ट्वेंटी में मैनिफेस्ट कर रहे हैं, कुछ आप बिल्ड कर रहे हैं। क्योंकि ये जेनरिक रीडिंग है तो ये कुछ भी हो सकता है। आप अपनी प्रोफेशनल लाइफ में कुछ क्रिएट कर रहे हैं, कुछ बिल्ड कर रहे हैं, आप अपनी पर्सनल लाइफ में कुछ you know solid create कर रहे हैं, कुछ एक स्टेबिलिटी लेकर आ रहे हैं, कुछ एक सिक्योरिटी लेकर आ रहे हैं। और अगर हम एंजल कार्ड से देखें कि टू थाउजेंड ट्वेंटी क्या लेकर आ रहा है, तो हमारे पास कार्ड्स हैं डिवाइन गाइडेंस एंड पावर। तो सबसे पहली चीज़ की डिवाइन की गाइडेंस, यूनिवर्स की गाइडेंस, यूनिवर्स का सपोर्ट टू थाउजेंड ट्वेंटी में आपके लिए पूरा का पूरा रहेगा। आप कुछ भी काम करेंगे तो आपको पहले से ही एक गाइडेंस मिल जाएगी, कोई लोग आपको बता देंगे या कहीं पे आप कुछ सुन लेंगे या you know कुछ भी हो सकता है। हम इन चीज़ों को वन प्लस वन टू नहीं कर सकते, हम इन चीज़ों को बिल्कुल भी ऐसे नहीं बोल सकते कि हाँ ऐसे ही होगा, बट डिवाइन गाइडेंस किसी भी फॉर्म में आपके पास रहेगी, यूनिवर्स का सपोर्ट आपके पास रहेगा। जो भी आप मैनिफेस्ट करना चाहते हैं, जो भी आप लाइफ में चाहते हैं उसके लिए, या टू थाउजेंड ट्वेंटी में चाहते हैं उसके लिए एक पावर जिसे बोलते हैं वो आपके पास रहेगी। वो पावर एक स्ट्रेंथ लेकर आ रहा है टू थाउजेंड ट्वेंटी आप लोगों के लिए। और अगर मैं गाइडेंस, गॉडेस गाइडेंस से देखूँ तो मुझे दिख रहा है कि गोल्डन अपॉर्चुनिटी, बहुत अच्छी अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ टू थाउजेंड ट्वेंटी आप लोगों के लिए लेकर आ रहा है। यहाँ पे कह रहा है ये card, important doors are opening for you right now, walk through them. तो एक नए दरवाजे खुलेंगे, एक नई अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ आएंगी। और अगेन ये कार्ड मैंने अभी डिस्कस किया है, पीस। तो आपको गॉडेस गाइडेंस कार्ड यही कह रहे हैं, there is no need to worry as everything is working out beautifully. तो अभी करंटली किसी भी चीज़ के लिए आप परेशान हो रहे हैं क्योंकि यहाँ पे सौरों का कार्ड है, आपको ऐसा लग रहा है कि आपके साथ चीज़ें फेयर नहीं हो रही, जस्टिस रिवर्स है, तो आपको यही बोल रहे हैं cards, there is no need to worry, बिल्कुल भी चिंता करने की, बिल्कुल भी परेशान होने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, as everything is working out beautifully, क्योंकि हर चीज़ आपके बेटरमेंट के लिए ही वर्क कर रही है, आपके बेटरमेंट के लिए ही हो रही है। हो सकता है कि अभी आप उस चीज़ को नहीं देख पा रहे हो, बट आगे जाके आपको लगेगा कि हाँ भाई जो भी हुआ वो अच्छा ही हुआ। तो ये थी कैप्रिकॉन्स आप लोगों के लिए टू थाउजेंड ट्वेंटी की जनरल टैरो रीडिंग। और अगर रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको गाइडेंस मिली है, आपको आंसर मिले हैं, तो आप इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।